Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the daily current affairs of 24th of February 2021. तो गाइज आज है तारीख 24 फरवरी 2021। आज की तारीख से जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs बनेंगे उन सभी करंट अफेयर को हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो बढ़ते हैं आगे। और गाइज अगर आप लोगों को इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप सभी लोगों को टेलीग्राम का लिंक दे रखा है। करना क्या है, उस लिंक के ऊपर क्लिक करना है और वो एक टेलीग्राम चैनल पर ओपन होगा, जाकर उस चैनल को ज्वाइन करना है। क्यों? क्योंकि ज्वाइन करने से वहाँ पे क्या होगा, आप लोग डेली बेसिस पे इस लेक्चर की पीडीएफ को डाउनलोड कर पाओगे और अपने नोट्स बना पाओगे। नाउ अभी तक आपने इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे रेड कलर का बटन आ रहा होगा इस तरीके का। सबसे पहले इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो, साथ ही साथ बेल आइकन प्रेस कर लो ताकि आप कोई भी वीडियो का नोटिफिकेशन मिस ना कर पाओ। नाउ बढ़ते हैं आगे और यहाँ पर आता है हमारा सबसे पहला आर्टिकल और यहाँ पर बात करी गई है मोस्ट इंपॉर्टेंट ट्रेंडिंग आर्टिकल की, जो आज के टाइम पर काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ग्रेटर तिपरालैंड, जो त्रिपुरा की कम्युनिटी है। मान लो मैं यहाँ पर अब ये जो मैप बना हुआ है मैं इसके बेसिस पे आपको समझाऊंगा। देखो सपोज करना है आपको, ठीक है, आपको मानना है ये सारी चीज़ें, एक सपोज करना है, इमेजिन करना है। ये त्रिपुरा है, ठीक है, मान लो जो ये रेड कलर का एरिया है ये त्रिपुरा है। इधर की साइड यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा ये वाला एरिया मान लो बांग्लादेश है और इसके आसपास भी कुछ अन्य एरियाज हैं। अब क्या है, यहाँ पर त्रिपुरा वाले लोग रहते हैं। अब त्रिपुरा की बहुत सारी ट्राइबल कम्युनिटी बांग्लादेश के अंदर भी रहती है और आसपास के अन्य एरियाज में भी यहाँ की कम्युनिटी रहती है। अब वहाँ के जो त्रिपुरा के आज के टाइम पर राजा हैं प्रद्योत किशोर माणिक्य, इनके द्वारा मांग करी गई, एक डिमांड करी गई कि भाई ग्रेटर तिपरालैंड बनाया जाए। यानी कि ये जो त्रिपुरा है इसके अंदर ही यहाँ पर कुछ जगह और है, उसको ग्रेटर तिपरालैंड बना दिया जाए ताकि जो है बहुत सारी कम्युनिटीज़, यानी त्रिपुरा की जो कम्युनिटीज़ बाहर की साइड रह रही हैं, जैसा मैंने अभी आपको बताया काफ़ी सारी कम्युनिटी, ट्राइबल कम्युनिटी बांग्लादेश के अंदर रह रही है और इधर आसपास के एरियाज़ में रह रही है। तो भाई यहाँ पे मांग करी गई ताकि इसको बढ़ा दिया जाए, इस जो त्रिपुरा है उसको त्रिपुरा ग्रेटर तिपरालैंड बनाया जाए, इसको बढ़ा दिया जाए और साथ ही साथ जो कम्युनिटीज़ बाहर की साइड रह रही हैं उन सबको वापस से इंक्लूड करा जाए इस पर्टिकुलर एरिया के अंदर, ठीक है। यानी कि जो जितने भी लोग बाहर रह रहे हैं, जो त्रिपुरा के ट्राइबल पीपल हैं, वो सब इसके अंदर आ जाएंगे। इस वजह से यहाँ पर ये मांग करी जा रही है। आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पे आप देख पाओगे थोड़ा सा डिटेल में बताया गया कि भाई इनके द्वारा क्लेम करा गया, जो राजा हैं मैंने अभी आपको बताया जिन जिनका नाम अभी, तो इनके द्वारा बोला गया जो ट्राइबल कम्युनिटी रहती है त्रिपुरा की, बहुत सारी जो है त्रिपुरा की ट्राइबल कम्युनिटी आउटसाइड में स्टे करती है, यानी बाहर की साइड रहती है, ठीक है, आउटसाइड इंडिया रहती है। बहुत सारी कम्युनिटीज़ के नाम बताए गए, ठीक है, आप यहाँ पर देख पाओगे।
और ये जो कुछ एरियाज है बांग्लादेश के अंदर, वहाँ पर भी एक कम्युनिटी पाई जाती है, ठीक है। अब क्या करना है यहाँ पर, इनके एरिया को बढ़ाना है। मैं ऐसा नहीं कह रहा कि जो बांग्लादेश के अंदर कम्युनिटी रहती है तो इन्होंने ये मांग नहीं करी है कि बांग्लादेश की जगह चाहिए हमें या फिर इधर की जगह चाहिए, इन्होंने ये मांग नहीं करी है। इन्होंने क्या करा है, अपने एरिया में, यानी इनके एरियाज़ में भी कुछ क्षेत्र ऐसा है जो वहाँ पर इंक्लूड नहीं होता, तो उसको बोला गया है कि पूरी तरह से ग्रेटर तिप्रालैंड बना दिया जाए ताकि जो कम्युनिटीज़ बाहर रह रही हैं उनको इसके अंदर इंक्लूड करा जाए। ओके, उसके बाद बात करी गई, यहाँ पर आप देख पाओगे जो ग्रेटर तिप्रालैंड है ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट बन जाता है इंडिजीनियस पीपल के लिए। और दूसरी बात, जितने भी लोग, एक जो नई डिमांड करी जा रही है, जो नई मांग करी जा रही है, इसके लिए यहाँ पे क्या होगा, बहुत सारे जो ट्राइबल पर्सन हैं वो आउटसाइड the village रहते हैं, यानी कि जो Tripura tribal areas autonomous district council है, जिसे हम लोग T T A A D C बोलते हैं, यानी त्रिपुरा के बाहर रहती हैं बहुत सारी कम्युनिटीज़, बहुत सारे ट्राइबल पर्सन उसके बाहर रहते हैं, हालांकि बिलोंग करते हैं त्रिपुरा से, तो उन लोगों को वापस से उसके अंदर लिया जाएगा, जिससे जो है एक पूरी की पूरी यूनिटी देखने को मिलेगी, ठीक है। बहुत सारे अलग-अलग स्टेट्स में रहते हैं, आसाम, मिजोरम और उसके बाद बांग्लादेश, ठीक है। आस, इस आसपास के एरियाज में बहुत सारी त्रिपुरा की कम्युनिटी रहती है, जैसे कि कम्युनिटी का नाम बताया गया है बंदरबन, चित्तागोंग और उसके बाद खगराचरी। तो इस तरीके की जो है यहाँ पे कम्युनिटीज़ को वापस से इसके अंडर में लियाया जाए, इसलिए यहाँ पर ये मांग करी जा रही है। तो आपको याद रखना है, बेसिकली ये बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल बन जाता है। चलो आगे बढ़ते हैं, एक और मोस्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल जिसके बेसिस पे आज का हमने थंबनेल भी बनाया है, और यहाँ पर बात करी गई है N A F L D के बारे में। क्या है ये? Non alcoholic fatty liver disease, यानी कि भाई शराब पीने से, शराब ना पीने से भी जो है ये बीमारी जो निकलती है, ये कैसे होती है, फैट स्टोर होता है, उसके बाद ये बीमारी काफ़ी ज़्यादा खतरनाक होती है। किसके लिए? लीवर के लिए। क्यों? नाम ही यहाँ पर देखा है लीवर डिजीज़। इसको N A F L D नाम क्यों दिया गया? क्योंकि ये नॉन अल्कोहलिक है, क्योंकि लीवर खराब होता है शराब पीने से, अल्कोहल पीने से, लेकिन भाई यहाँ पे बिना अल्कोहल कंज्यूम करे जो है फैट बढ़ जा रहा है किसमें, लीवर में, जिसकी वजह से बहुत सारी डिजीज़ प्रोड्यूस हो जाती हैं। तो जो हमारे यूनियन हेल्थ मिनिस्टर हैं जिनका नाम है हर्षवर्धन, इन्होंने बोला किससे, यहाँ पर बोला कि इंडिया जो है ऐसी पहली कंट्री बन चुका है पूरी दुनिया के अंदर में जो कि एक्शन लेने वाला है non alcoholic fatty liver disease के लिए, ठीक है। अभी मैं आपको एक पिक्चर दिखाता हूँ जो हमने अभी देखा था, स्टार्ट किया था। यहाँ पे देख पाओगे ये एक हेल्दी लीवर है जो नॉर्मल पर्सन का होना चाहिए। ये एक फैटी लीवर है। फैटी लीवर कैसा है, मतलब इसके लीवर के ऊपर जो है फैट जम चुका है और ये जाम हो चुका है एक तरीके से, और इससे क्या होगा, आपका लीवर वर्क करना ही बंद कर देगा। इसको हम लोग बोलते हैं non alcoholic fatty liver disease, यानी कि बिना शराब पिए फैट स्टोर हो जाना। क्यों? क्योंकि आपके खाने पीने के ऊपर किस तरीके से आप खाना पीना खा रहे हो, आज के टाइम पर ज़्यादा जंक फूड वगैरह फैटी फूड्स खाया जाता है, तो उसके तहत यहाँ पर क्या होता है, जो फैट है वो लीवर पे जाकर स्टोर हो जाता है, और लीवर होना ऐसा चाहिए लेकिन बन ऐसा जाता है जिसकी वजह से बहुत सारी डिजीज़ देखने को मिलती हैं बॉडी के अंदर।
ओके, चलो यहाँ पर वही चीज़ बताई गई, यहाँ पर हेल्दी लीवर कैसा होता है, फैटी लीवर कैसा होता है, मैंने भी आप लोगों को दिखा दिया। नाउ अब यहाँ पर हम लोग स्टेप लेंगे कि भाई जल्दी से जल्द इस डिजीज़ को कंट्रोल करेंगे। अगर हम बात करें, ये जो डिजीज़ है ये काफ़ी खतरनाक हो जाती है, ये इसको एक हम लोग अम्ब्रेला टर्म बोलते हैं, यानी कि एक बहुत बड़ी डिजीज़ है ये। क्यों भाई, आप अल्कोहल जो नहीं पीता उसको भी ये डिजीज़ हो जाती है। क्यों? क्योंकि इसमें जो लीवर है उसके सेल्स के ऊपर फैट स्टोर हो जाता है, जो फैट है वो जम जाता है। क्यों? क्योंकि वो आप खा कैसा रहे हो, ठीक है। अगर आपने ज़्यादा फैटी फूड खाया है तो ऑब्वियस सी बात है ज़्यादा फैट वहाँ पे आपके लिवर के ऊपर कंज्यूम होगा, वहाँ पर ज़्यादा स्टोर होगा, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करें जो ये non alcoholic fatty liver diseases हैं, ये ज़्यादातर आज के टाइम पर कॉमन कहाँ पे दिखाई देती हैं? वेस्टर्न नेशन में। जो भी हमारी वेस्टर्न कंट्रीज़ हैं वहाँ पर आजकल सबसे ज़्यादा जो है ये डिजीज़ देखने को मिलती है। ओके, उसके बाद अगर हम बात करें तो भाई इससे लीवर फेलियर हो जाता है। ऑब्वियस ही बात है भाई, अगर फैट जम गया है आपके लीवर के ऊपर काफ़ी ज़्यादा, लीवर वर्क करना कम कर रहा है, तो लीवर फेलियर भी देखने को मिल जाता है, जो कि यहाँ पर आपकी ज़िंदगी से एक बहुत बड़ा खिलवाड़ होगा। उसके बाद जो डैमेज है ये बिल्कुल, यानी अगर आपके लीवर के ऊपर फैट जमा है तो ये जो डैमेज है, ये जो खराबी है, ये बिल्कुल सेम ऐसी है जबकि आप अल्कोहल यूज़ करते हो, यानी कि एक शराब पीने वाला बंदा और दूसरा ज़्यादा फैट फैटी फूड खाने वाला बंदा, यानी कि दोनों के लीवर के ऊपर बिल्कुल सेम असर पड़ेगा, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं उसके तरफ, उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। यहाँ पे आता है थर्ड आर्टिकल। बात करी गई है एक मिसाइल के बारे में जिसका नाम है V L V L S R S A M, vertical launch short range surface to air missile. Surface to air missile यानी कि ज़मीन से हवा में छोड़ने वाली मिसाइल है, और वर्टिकल लॉन्च है मतलब कि बिल्कुल सीधी ऐसे जाने वाली मिसाइल है, ठीक है। हॉरिजॉन्टल होती तो इस तरीके से होती, ये वर्टिकल वाली है, बिल्कुल सीधी ऊपर जाने वाली मिसाइल है। तो इसको डीआरडीओ ने लॉन्च कर दिया है भाई। डीआरडीओ क्या है? Defence research and development organisation. और जो डीआरडीओ है ये पूरी तरह से हमारे कंट्री के अंदर जो भी डिफेंस सिस्टम है उसको देखभाल करता है, ठीक है। जितना भी हमारा डिफेंस रिलेटेड आइटम्स होते हैं उनकी सबकी देखभाल या फिर उनको मैन्युफैक्चर करता है कौन? डीआरडीओ। जितने भी टेस्टिंग होती है वो भी डीआरडीओ कंडक्ट करवाता है। जैसे यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा, इसने दो सक्सेसफुल टेस्ट को कंडक्ट करवाया गया, और कौन से मिसाइल के, वो है vertical launch short range surface to air missile के यहाँ पर दो टेस्ट सक्सेसफुली हो चुके हैं। अब ये जो लॉन्च है ये करा गया है ओडिशा से, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। ज़्यादातर जो मिसाइल है वो ओडिशा से ही लॉन्च करी जाती है, ये भी आपको ध्यान रखना है। और ये जो V L S R S A M missile है इसको हमने खुद ही डेवलप करा है, खुद ही डिज़ाइन किया है, यानी कंट्री में हमारे खुद के द्वारा इसको डेवलप करा गया है। किसने किया है? वो करा है डीआरडीओ ने, डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन ने पूरी तरह से इसको डिज़ाइन किया है, डेवलप करा है। बेसिकली यहाँ पर ये बात बोली जा रही है। साथ ही साथ भाई जो भी एरियल थ्रेट्स, यानी आसमान में अगर कोई भी थ्रेट वगैरह हमें खतरा देखने को मिल रहा है तो हम इस मिसाइल से बिल्कुल सीधी जाएगी और उड़ा डालेगी।
ठीक है, तो गाइज यहाँ पर मिसाइल के बारे में याद रखना, नाम याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके बाद आते हैं आर्टिकल नंबर फोर की तरफ। यहाँ पे बात करी गई है सेंट्रल इलेक्ट्रिसिटी रेगुलेटरी कमीशन के बारे में। तो भाई इसके जो है आप कह सकते हो नए मेंबर बन चुके हैं, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। प्रवास कुमार सिंह, आपसे डायरेक्टली क्वेश्चन बन सकता है। जो प्रवास कुमार सिंह है इन्होंने भी शपथ ले ली है, किसके लिए? As a member of Central Electricity Regulatory Commission के मेंबर के तहत यहाँ पर इन्होंने शपथ ली। और अब यहाँ पे बात करेंगे हम CERC, ये है क्या? सेंट्रल इलेक्ट्रिसिटी रेगुलेटरी कमीशन, इसको एस्टेब्लिश करा गया था भारत सरकार के द्वारा एक प्रोविजन के अंडर में। हमारे पास एक प्रोविजन है इलेक्ट्रिसिटी रेगुलेटरी कमीशन एक्ट 1998, ठीक है, ये प्रोविजन था हमारे पास बेसिकली ERC वाला। अब क्या है, इस एक्ट को अभी हमने रिपील कर दिया, इस एक्ट को हटा दिया गया है। इसके अलावा दूसरा एक्ट आ चुका है, वो क्या है हमारा ये CERC। लेकिन अगर हम बात करें जो ये ERC है, इलेक्ट्रिसिटी रेगुलेटरी प्रोविजन एक्ट, इसके अंडर में हमने इस बॉडी को एस्टेब्लिश किया था जिसका नाम है CERC, central electricity regulatory commission. यानी कि जो इलेक्ट्रिसिटी है उसको पूरी तरह से रेगुलेट करने के लिए, उसकी मेंटेनेंस देखने के लिए यहाँ पे एक बॉडी आई थी। अगर हम बात करें CERC एक सेंट्रल कमीशन है, इसका पर्पस है भाई जो इलेक्ट्रिसिटी एक्ट 2003 है इसको सारी चीज़ें देखना। जो इलेक्ट्रिसिटी एक्ट 2003 है इसको रेगुलेट करने का काम करती है ये बॉडी। इलेक्ट्रिसिटी एक्ट 2003 में हमारे पास ये नया एक्ट आया, इससे पहले कौन सा था? ERC act 1998, जो कि हमने अभी ऊपर डिस्कस किया। अब यहाँ पे ये जो कमीशन है, जो बॉडी है, इसके अंदर कौन-कौन है? एक चेयरपर्सन होते हैं, साथ ही साथ चार अदर मेंबर होते हैं, साथ ही साथ चेयरपर्सन को मिला के इसके अंदर। उसके बाद एक सेंट्रल इलेक्ट्रिसिटी अथॉरिटी भी होती है जो कि एक्स ऑफिशियो मेंबर होता है इस कमीशन का, ठीक है, यानी एक्स ऑफिसर होता है। उसके बाद अगर हम बात करें मेन फंक्शन इस बॉडी का, वो मेन फंक्शन क्या है? सबसे पहले तो भाई जो भी टैरिफ होते हैं उनको रेगुलेट करना, उनको देखना, उनको मैनेज करना, कंट्रोल करना। टैरिफ यानी कि जो भी ड्यूटीज़ वगैरह लगाई जाती हैं इंपोर्ट एक्सपोर्ट की तरफ, वो ड्यूटीज़ को देखने का काम करती है हमारी CERC। बिल्कुल सेम पॉइंट नीचे है, वही चीज़ लिखी हुई है, यहाँ पे कुछ अलग नहीं है। चलो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। यहाँ पे आता है हमारा फिफ्थ आर्टिकल। बात करी गई है स्फूर्ति क्लस्टर के बारे में। स्फूर्ति की स्कीम क्या है मैं आपको बताऊंगा, लेकिन उससे पहले जान लेते हैं न्यूज़ के अंदर क्यों है। तो जो यूनियन मिनिस्टर हैं for micro small medium enterprises के, MSME जिसे हम लोग बोलते हैं, इन्होंने उद्घाटन कर दिया 50 आर्टिजियन बेस्ड स्फूर्ति क्लस्टर की। क्लस्टर क्या होता है? बेसिकली स्मॉल ग्रुप, ठीक है, एक छोटा सा जो ग्रुप होता है उसको हम लोग बोलते हैं क्लस्टर। तो आर्टिजन क्या होते हैं? बेसिकली आर्टिजन होते हैं कारीगर। तो 50 लोगों का ग्रुप बनाया जाएगा, ये क्लस्टर बनाया जाएगा और इनको फंड प्रोवाइड करवाया जाएगा ताकि जो भी हमारी ट्रेडिशनल इंडस्ट्रीज़ हैं, लास्ट में जो TI है ना, इसका मतलब है ट्रेडिशनल जो भी हम लोग एक्टिविटीज़ अपनाते थे, चाहे वो कढ़ाई हो, बुनाई हो, ड्राइंग हो, इस तरीके की जो हमारे पुराने ज़माने की चीज़ें हैं वो, वो आ, आने वाले टाइम में जीवित रहें, कि उन उन चीज़ों को हम लोग भूल ना जाएं, हमारी संस्कृति जो चलती हुई आ रही थी वो आगे तक ऐसी चलती रहे, उसके लिए ग्रुप्स बनाए जाएंगे और इसके लिए फंड भी प्रोवाइड करवाया जाएगा। तो ये स्कीम लगभग 18 राज्यों में फैल चुकी है और इसको फैलाया गया है।
नाउ ये जो 50 क्लस्टर हैं इनका उद्घाटन किया गया और इन 50 क्लस्टर में ये जो 50 ग्रुप हैं, 50 आर्टिजन, यानी कि इसके अंदर एक ग्रुप के अंदर क्या होगा, एक ग्रुप के अंदर 50 कारीगर होंगे। तो ये लगभग बयालीस हज़ार कारीगर को हम लोग सपोर्ट कर रहे हैं ताकि जितना भी हमारे पास ट्रेडिशनल जैसे कि मुस्लिन, खादी, हैंडीक्राफ्ट, हाथ की जो बुनाई होती है या हैंडलूम्स होते हैं, वुड क्राफ्ट, लेदर, पॉटरीज वगैरह, मटके वगैरह जो भी बनाते हैं, और यहाँ पर ये सारी चीज़ें होती हैं ना, इन सब चीज़ों को वापस से जीवित कर सकें ताकि जो हमारी संस्कृति जैसे चलती भी आ रही थी वैसे ही आगे चलती रहे, हम अपनी पुरानी चीज़ों को ना भूल पाएँ। उसके लिए यहाँ पे सरकार जो है ये स्टेप उठा रही है और इसके लिए जो ministry of micro small medium enterprise है ये काफ़ी फंड दे रही है, लगभग पचासी करोड़ रुपए का यहाँ पे फंड दिया जा रहा है ताकि जो ये क्लस्टर है इनको डेवलप करा जा सके और जितने भी ट्रेडिशनल एक्टिविटीज़ हैं, ट्रेडिशनल इंडस्ट्रीज़ हैं, उनको वापस से रीजनरेट करें हम लोग। तो बेसिकली स्फूर्ति की फुल फॉर्म क्या है ये याद रखना, इसकी है scheme of fund for regeneration of traditional industries. जो भी हमारे पुराने ज़माने की इंडस्ट्रीज़ हैं उन सबको रीजनरेट करने के लिए यहाँ पर ये स्कीम लाई गई है। और बेसिकली इसमें दो टाइप्स के क्लस्टर होते हैं, दो टाइप के ग्रुप होते हैं। वो होता है, एक तो होता है रेगुलर क्लस्टर जिसके अंदर 500 कारीगर होते हैं, इसको गवर्नमेंट सपोर्ट करती है ढाई करोड़ रुपए से। उसके बाद एक आता है मेजर क्लस्टर, इसके अंदर 500 से ज़्यादा कारीगर होते हैं, इसको गवर्नमेंट सपोर्ट करती है 5 करोड़ रुपए से, ठीक है। तो ये याद रखना है। और तीसरा क्लस्टर, अब यहाँ पर ये नया क्लस्टर का उद्घाटन हो गया है, ये 50 मेंबर का क्लस्टर यानी 50 कारीगरों का क्लस्टर बनेगा जिसमें से बयालीस हज़ार कारीगरों को जो है हम लोग सपोर्ट करने वाले हैं through the financial support. Okay, चलो आगे बढ़ते हैं। उसके बाद आज का जो है हमारा लास्ट आर्टिकल है, इंपॉर्टेंट तो नहीं है बट यहाँ पर एक आइडिया होना चाहिए। बात करी गई है आसाम के अंदर प्रोजेक्ट्स लगाए जा रहे हैं। तो जो हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं नरेंद्र मोदी, इन्होंने उद्घाटन कर दिया है किसका, import oil and gas project का, और साथ ही साथ इंजीनियरिंग कॉलेजेस का उद्घाटन किया है आसाम के अंदर। तो डेवलपमेंट की तरफ बढ़ रहे हैं, क्यों? क्योंकि आसाम के अंदर इलेक्शंस की भी यहाँ पर चर्चा है उस वजह से। चलो यहाँ पे बेसिकली ये जो डेवलपमेंट्स हैं इसके ऊपर इतना फोकस मत देना, इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, बट यहाँ पे इन दोनों डेवलपमेंट के ऊपर काफ़ी ज़्यादा फोकस करना है। जैसे कि ये सारी डेवलपमेंट जो अभी हमने पिछली स्लाइड में देखे हैं वो तो करे ही गए हैं, साथ ही साथ इन्होंने उद्घाटन किया है धेमाजी इंजीनियरिंग कॉलेज का, यानी कि जो हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं वो आसाम में एक कॉलेज, इंजीनियरिंग कॉलेज का उद्घाटन करके आए हैं। कौन सा कॉलेज है वो? धेमाजी इंजीनियरिंग कॉलेज। उसके बाद साथ ही साथ इन्होंने नींव रखी है किसकी, सुआलकुची इंजीनियरिंग कॉलेज जो कि आसाम के अंदर है, उसकी भी यहाँ पर नींव रख दी गई है हमारे प्राइम मिनिस्टर के द्वारा। तो काफ़ी सारे प्रोजेक्ट्स लगाए गए हैं, डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स आसाम के अंदर में, उसी का जिक्र यहाँ पर करा गया है। तो इसी के साथ करते हैं हम लोग आज के अपने डेली करंट अफेयर के वीडियो का एनालिसिस को पूरी तरह से समाप्त। आई होप आप लोगों को सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। नाउ अभी तक आपने इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे रेड कलर का बटन आ रहा होगा, सबसे पहले इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो, साथ ही साथ बेल आइकन प्रेस कर लेना ताकि आप कोई भी वीडियो का नोटिफिकेशन मिस ना कर पाओ। और अगर आप लोगों को इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने आप लोगों को टेलीग्राम का लिंक दे रखा है, वहां से आप लोग डेली बेसिस पे इस लेक्चर के पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हो, अपने नोट्स ईजिली बना सकते हो। ओके, तो मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day.